दोस्तों फाइनली आप लोगों के सामने है Redmi K seventy Ultra। ये स्मार्टफोन में सबसे अहम ज़रूरी जो चीज़ है वो है कि इसमें नौ हज़ार तीन सौ चिपसेट मतलब मीडियाटेक डायमेंसिटी और फोर एन एम पर काम कर रहा है और सात सौ बीस इमोर्टल्स जो M P twelve G P U में लगाया जाता है। और साथ ही बता दूं कि इसमें ओ एस का सपोर्ट है और कैमरे का जो सबसे अहम चीज़ है वो है सोनी का I M X L Y T I A eight hundred primary camera. अब यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो और चीज़ें हैं वो है डिस्प्ले के बारे में। बता दूं कि के सेवेंटी अल्ट्रा में six point six seven inch का ओलेड पैनल दिया जा रहा है, एक सौ बीस हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है, टू के रेजोल्यूशन वाला four thousand nits peak brightness मिलने जा रही है। प्रोसेसर की बात करें तो इसमें MediaTek Dimensity nine thousand three hundred chipset दिया जा रहा है। इसके साथ ही Mali G seventy M और लिस M twelve G P U का मौजूद है। स्टोरेज की मैं बता दूं कि इसमें जो इसमें प्रो मॉडल है ट्वेंटी फोर जी बी का और उसके साथ ही वन टी बी तक इंटरनल स्टोरेज है। कैमरे की बात करूं, जैसे मैंने पहले ही बताया कि इसमें ओ एस का सपोर्ट है और पचास मेगापिक्सल्स का सोनी का I am x और L Y T I A eight hundred primary camera इसमें दे रखा है। एक सौ आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस और एक टेलीफोटो लेंस मिलने की बात है। और यहाँ पे सेल्फी वीडियो कॉलिंग के लिए सोलह मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मौजूद मौजूद है। बैटरी में मैंने बताया कि पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है और एक सौ बीस वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है। अदर फीचर्स जैसे कि dual SIM, five G, Bluetooth, WiFi, in display fingerprint जैसे सेंसर मौजूद है। ऑपरेटिंग सिस्टम के मामले में K seventy ultra latest Android fourteen पर बेस्ड है। अब यहाँ पे जो टाइमलाइन लॉन्च की है वो बता दी गई है कि ये आपको दो हज़ार चौबीस के फर्स्ट महीने में फर्स्ट या सेकंड वीक में लॉन्च होगा, जो कि अल्ट्रा में फोर एन एम का फैब्रिकेशंस और भी यहाँ पे सेवन टू जैसे मैंने सारी चीज़ें आपको बता के रखा है। तो फिलहाल दोस्तों वीडियो यहाँ तक की थी। वीडियो अगर पसंद आ जाए फिर जब लाइक करना, शेयर करना। मिलता हूँ मैं इसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।